हर्याणा में राहूल गांधी की भारजोलो यात्रा करनाल और कुर्कशेत्र में चल रही है यात्रा की शुरुवात सुबह 6 वजे से तरावडी से हुई है दुन्दो हलके अंधेरे में राहूल गांधी पैदल चलते नजर आये थे और चिर परचित अंदाज में टी-शेट पहन कर रास्ते में राहूल गांधी को टी-शेट में देखकर कॉंग्रेस समर्थकों ने अपने कपड़े उतार कर भी डांस किये ये वीडियो भी सोशल मीडिया परतेजी से वाइरल हुआ कुर्खशेत में राहूल ने प्रेस कॉंफरेंस की वहाँ उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस तपस्या का संगठन है भाजपा और RSS का नाम लेते हुए जम कल वो हमलावर नजर आये राहूल गांधी ने अपनी प्रेस कॉंफरेंस में कई सारे सवालों के जवाब दिये एक के बाद एक हम वो सारे जवाब आपको यहां दिखाएंगे उन्होंने कहा कि भाजपा पूजा का संगठन है भाजपा पूजा दूसरे तरीके से करती है नॉर्मली पूजा भगवान के पास जाकर की जाती है लेकिन RSS की पूजा अलग है वो चाहती है कि जबरन उसकी पूजा की जाए मोधी जी चाहते हैं कि जबरन उनकी पूजा हो देश में सब लोग उनकी पूजा करें राहूल आगे कहते हैं कि उसका रिस्पॉंस तपस्या ही हो सकती है कॉंग्रेस की तपस्या में कमी हो गई थी यात्रा से उसे पूरा करने का प्रयास कर रहा हूँ राहूल गांधी ने अपनी प्रेस कॉन्फरेंस में क्या कुछ कहा है किन-किन सवालों का जवाब दिया है एक-एक करके सिलसलिवार तरीके से हम आपको बताते हैं दरसल राहूल गांधी से सवाल हुआ कि पानिपत में मंच से कहा गया कि यहां से दिल्ली की सरकार तै होगी करनाल में कहा गया कि यह यात्रा वोटों के लिए नहीं है क्या यह यात्रा जन आंदोलन है या राजनेतिक यात्रा 30 जनवरी के बाद यात्रा का टेक अवे क्या होगा इस पर राहूल गांधी ने जवाब दिया राहूल ने कहा कि ये यात्रा हिंदुस्तान में फैलाए जा रहे डर और धर्म जाती के नाम पर बाटने की नीती के खिलाफ है ये यात्रा एक तपस्या है इसलिए राजनेतिक फाइदा या नुकसान के बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता यात्रा के तीन लक्ष है भारत जोड़ो दर के खिलाफ खड़े रहो और दूसरा मुद्दा हिंदुस्तान में आर्थिक असमानता हो रही है जिसमें सारा धन मीजिया और दूसरे इंस्टिउशन के पास तीन चार लोगों के हाथ में है जिसकी वज़े से बेरोज़गारी हो रही है सुनिए राहूल ने क्या कहा जो हिंदुस्तान की आवाज को दबाया जा रहा है और जो हिंदुस्तान में डर फैलाया जा रहा है हिंदुस्तान को जो बाटा जा रहा है एक जात को दूसरी जात से एक धर्म को दूसरी धर्म से जो लड़ाया जा रहा है उसके खिलाफ ये यात्रा है इस यात्रा का एक और लक्ष है और वो मेरा परसनल लक्ष है और जो हमारे साथ लोग चल रहे हैं वो उनका भी लक्ष है वो है कि हम इस यात्रा को तपस्या जैसे देख रहे हैं कि हम अपने देश से प्यार करते हैं देश की जनता से प्यार करते हैं किसानों से गरीब लोगों से प्यार करते हैं और उनके साथ हम चलना चाहते हैं तो यात्रा का लक्ष पर्सनल है यात्रा का लक्ष देश की जनता को देश की सची अवाज सुनाने का है अब देखिए उससे राजनेतिक फाइदा हो नुकसान हो उसके बारे में मैं नहीं कह सकता हूँ मगर यात्रा का लक्ष अवेरनस का है अपनी प्रेस कॉन्फरेंस में बोलते हुए राहुल से सवाल हुआ कि यात्रा शुरू होने और अब के राहुल गांधी के अनुभव और व्यक्तितों में किस तरीके का अंतर आया है राहुल गांधी ने इस पर जवाब दिया कि ये तो आप ही लोग टैक करेंगे अगला सवाल था विधानसभा चुनाव के संदर्व में राहुल से सवाल हुआ कि विधानसभा चुनाव में कॉंग्रेस की तरफ से सीएम का चेहरा हरियाना में कौन होगा इस पर राहुल गांधी ने तपाक से कहा कि मैंने कई बार कहा है कि हमारा लक्ष यात्रा का है ऐसे डाइवर्ट करने के उसे कोशिश न की जाए यात्रा को नहीं दिखाया जा रहा है वो अलग बात है लेकिन इसे डाइवर्ट न करें राहुल गांधी से सवाल हुआ कि आप लगातार ये कह रहे हैं कि डर और नफरत का महौल है चतिसगर में आदिवासी लड़के का इंकाउंटर कर दिया गया इंटरनाशनल एक्टिविस्ट सोनी शौरी की बिजली काट दी गई इस तरीके के सवालों पर राहुल ने कहा कि मेरे सामने जो सवाल रखे गए क्या वो नरेंदर मूधी के सामने रखे जा सकते है प्रधान मंत्री जी ने कितनी प्रिस कॉन्फरेंस की जहां पर कोई पत्रकार उनसे सवाल पूछ सके देश की जनता को माट कर उन्होंने नफरत फैल आई है हिंदू, मुस्लिम और अलग-अलग जाती के लोगों को लडाया है कॉंग्रेस पार्टी ने ऐसा कभी नहीं कहा चतिसगड में जो बताया उसे देखेंगे और अगर बोल सकता हूँ तो मैं बोलूँगा मेरी परसनल राय हो सकती है ग्यात्रा के बाद खुद वहाँ जाओंगा और कमी हो तो उसे सुधारूंगा भी राहुल ने बड़े सधे अंदाज में इसका जवाब दिया आप सुनिए क्या कहा राहुल है वहाँ पे डर का महाँल है उसके बारे में आपने हमें बताया है हम जाके उसको देखेंगे और अगर वहाँ पे हम उसको उसके बारे में बोल सकते हैं मैं बोलूँगा ठीक है और अगर वहाँ पे कुछ गलत हो रहा है तो मैं परस्नेल जाके उसको देखके उसमें मेरी जो राय होगी मैं रखूँगा ठीक है इसके बाद राहुल से किसानों पर सवाल हुआ, राहुल से पूछा गया कि किसान आंदोलन हुआ, लेकिन खत्म भी हो गया, MSP पर कोई बात नहीं, इस पर राहुल गांधी ने जवाब दिया कि इन बातों को कैजूली नहीं लिया जा सकता, ये चर्चा हम अपनी कमिटी के साथ करते हैं, उसकी वित्तिय स्थिती के बारे में चर्चा होगी, मैं यहां कह दूँगा, तो इसका कोई मतलब नहीं होगा, इसके बाद राहुल गांधी ने कहा कि GST और नोटबंदी भी छोटे कारेबारियों को मारने के लिए ही लाई गई थी, ये पॉलिसी नहीं है, मैं इसकी गारंटी देता हूँ कि कॉंग्रेस पार्टी की सरकार इस तरह का आक्रमन नहीं करेगी, और किसानों के प्रोटेक्शन को लेकर भी राहुल गांधी ने कहा कि कर्ज माफ कर किसानों को लाब पहुंचाया जाएगा, युवाओं के संदर में राहुल गा सकते हैं, उनकी हम मदद करते हैं, युवाओं को लेकर इससे पहले भी राहुल गांधी कई बार बयान दे चुके हैं, एक बार फिर राहुल ने कहा कि स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री ने हजारों लोगों को बरबाद कर दिया है, क्योंकि उनसे रोजगार छिन गया है, रोड मैप की तरह स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री के बेस को प्रोटेक्ट किया जाना चाहिए था। जो स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री को डिस्ट्रोई किया गया है, और कोई शबद ही नहीं है, डिस्ट्रोई किया गया है, GST, De-monetization, और COVID के समय जो किया, वो दूसरे लोग हैं जो रोजगार दे सकते हैं, करोणों को रोजगार दे सकते हैं, मैं आप से सवाल पूछना चाहता हूं। आप मुझे वो नाम बता दीजिए। जो छोटी कंपनी चलाता हो। स्मॉल और मीडियम साइज इंडिस्ट्री चलाता हो। जो आज लाखों को रोड का मालिक हो गया है। इसका मालिक मेकानिक था। आप मुझे मेकानिक ता था। गारी चलाता है। जो इस देश में बड़ा अदियोग-पति बन गया है। बता ओ। नहीं है। तो जो रोजगार दे सकते हैं। जो सपने पूरे कर सकते हैं। उनको। उनकी हत्या हो रही है तो रोड मैप क्या है रोड मैप ये है कि जो स्मॉल और मीडियम इंडिस्ट्री की बेस है हिंदोस्तान की उसको प्रटेक्ट करा जाए उनको फाइनांस दिया जाए और ये जो छोटे छोटे बिजनसेज हैं इनको टेक्नोलोजी के साथ ट्रांस्फोर्म करके इन में से 5-10% को बड़े बिजनसेज बना जाए ये दूसरा रोड मैप है तीसरा रोड मैप है कि हमारा जो शिक्षा का सिस्टम है ये सिर्फ पांच चीजे सिखाने की कोशिश कर रहा है मतलब 5-5 रास्ते दिखा रहा है इस देश में लाखों रास्ते है जिस दिन ये देश स्किल्स की रिस्पेक्ट करना शुरू कर जाए उस दिन ये देश सच्चा सूपर पार बन जाएगा रहुल ने सिक्षा के सिस्टम को लेकर भी बड़ी बात कही उन्होंने कहा कि सिर्फ 5 रास्ते दिखा रहे हैं सिक्षा सिस्टम जो हमारा है देश में स्किल्स को डेवलेट किया जाएगा तभी भारत देश सूपर पावर बनेगा टी-शर्ट को लेकर एक बार फिर राहुल गांधी से सवाल हुआ उन्होंने कहा कि मुझे ममा की डांट पड़ी है सुनिए राहुल ने कितने मुस्कुराते हुए अंदाज में ये बात कही डांट पडबा दी है आपने मुझे टी-शर्ट करकर के मामा ने डांट मार दी मुझे कि तुम कैसे गुम रहे हो राहुल से सवाल हुआ कि राहुल गांधी में कितना फर्क दिख रहा है इस यात्रा के बाद तो राहुल ने कहा कि मेरे दिमाग में राहुल गांधी नहीं है ये भाशपा के दिमाग में है मुझे image का कोई लेना देना नहीं है वो जो चाहे वो image रखें अच्छी बूरी जो चाहे मुझे अपना काम करना है देखिए यह organizational मामला है यहाँ पे PCC President बैटे हैं खारगे जी President है यह आप उनसे पूछे इनसे पूछे मेरा लक्ष क्लियर है जो देश की आवाज है उसको सामने लाने का अच्छा टेंप था मैं कहूं कि उससे अच्छा था ज्यादा sophisticated था मगर मैं डिस्ट्राइक नहीं होंगा ठैंक यू शुक्रिया राहु जी टोटल टीवी से प्रदीप नमस्कार राहुली धन्यवाद य एक और बात जो आपने कहा ने एक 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 बात आपने कही जो जिसका मैं जवाब देना चाहता हूँ अब बैठ सकते हैं ये कॉंग्रेस का प्रेस कॉंफरेंस है विजेपी का नहीं है आरेसस का नहीं है राहुली सब़य की पबंदी भी है नहीं मगर मैंने पहले कहा किसी प्रेस कॉंफरेंस में और आपने मुझे पूछा कि राहुल गांदी में कोई बदलाव आया एक बात मुझे बहुत गहराई से समझ आ गई है कि ये जो लड़ाई है ये एक्चली राजनेतिक लड़ाई नहीं है सुपर्फिशली ये राजनेतिक लड़ाई है जब हम बीएसपी से लड़ते हैं या या टी आरेस से हमारा चुना होता है तो वो राजनेतिक लड़ाई होती है मगर अब देश में एक चेंज आ गया है जब से आरेस से ने इस देश की जो इंस्टिटूशन से उनको पकड़ा है उस दिन से ये लड़ाई राजनेतिक नहीं रही इसका ये अब दूसरी लड़ाई हो गई है चोकि राहुल की प्रेस कॉंफरेंस हरियाना में हो रही थी इसलिए हरियाना पर भी सवाल हुआ राहुल ने कहा कि नॉर्धन बेल्ट में हम अच्छा रिस्पॉंस पा रहे हैं और इन राज्यों में कॉंग्रेस की सरकार आएगी मुझे इस बात की चिंता है कि हरियाना और मद्यप्रदेश में किसानों की सरकार आए और वो सिर्फ कॉंग्रेस ही दे सकती है जो की इन लोगों की बात सुने अपने तपस्वी वाले बयान पर राहूल गांधी मीडिया के सामने गिरते भी नज़र आए मीडिया ने गिरते हुए सवाल पूछा कि क्या आप तपस्वी है जवाब में राहूल गांधी ने कहा कि ये देश तपस्वीयों का है देश का हर किसान मुझसे जादा चला है, मजदूर मुझसे जादा पैदल चला है ये देश पुजारियों का नहीं, तपस्वियों का है और RSSS और मोदी जी जबरन अपनी पूजा करवाना चाहते है सुनिए RSSS और प्रधान मंतरी मोदी पर रहुल गांधी का ये कटाक्ष उसकी रिस्पेक्ट होगी, अब आप इस फ्रेमवर्क से नोट बंदी को देखिए क्या नोट बंदी ने हिंदुस्तान के गरीब की तपस्या की रिस्पेक्ट की? बिल्कुल नहीं, वो तपस्या पर आकरमन था, उसका मेसेश था किसान से, छोटे मजदूर से, छोटे वियापारी से, वहिया तू जितनी तपस्या करनी है तू कर ले, कुछ फरक नहीं पड़ेगा, जला देंगे और बीजेपी, आर एसेस इस देश को फोर्स पूझा की ओर ले जा रही है रहे अधन का प्रेयुक करके, इंस्टिटूशन को कैप्चर करके, लोगों府 को डरा के। आप लोगों को डरा वो आप से कह रहे है, वहीया तपस्या मत करो आप से कह रहे हैं आपकी जो तपस्या है जो सच्चाई मतलब आपको अपने टेलिविजन स्क्रीन पर डालनी है वो मत करो मार देंगे हमारी पूजा करो इसलिए प्रधान मंती जी आपके सामने नहीं आ सकते क्योंकend अखिमें आपकी तपस्या की जलक दिख जाएगी कहींना कहीं से कोई सवाल पूच जाएगा तो यहीं लड़ाई पूजा पूजार पकार समक्षा के में हमारा संगटन पर अगर हमारे संगटन में कमी है तो तप सहसीम कहीं ती और उस यात्रा ने इसको clear कर दिया है कि ये तपसिया का संगटन है वो पुझा का संगटन है उनका वो काम है हमारे ये काम है राहुल की यात्रा इन दिनों हरियाना में चल रही है रास्ते में राहुल गांधी सलक किनारे खड़े लोगों से बाचीत करते भी नजर आए बुला कर लोगों से बाचीत भी की बच्चों को टौफी देते भी दिखे इसे पहले राहुल ने अपने सुरक्षा घेरे में एक युवक जो गुस रहा था जिसे पुलिस ने धक्का देकर बाहर किया था उससे भी बाचीत की इस यात्रा में उनके साथ केसी वेडू गोपाल, भुपेंदर हुड़ा, कुमारी शेलजा और दिपेंदर हुड़ा भी दिख रहे हैं हरियाना में राहूल की ये दुबारा एंट्री है, क्योंकि जब वो दिल्ली आ रहे थे, तो हरियाना होते हुए फरीदाबाद होते हुए आये थे यहां यात्रा सुबे 8 बजे, रायपूर रोणान इस्थित एक धाबा पर टी ब्रेक के दोरान भी रुकी थी, जहां पर राहूल गांदी चाय पीते भी दिखाई दिए और लोगों से बाचीत करते भी दिखाई दिए अब देखना ये है कि राहूल की यात्रा हरियाना से जब पंजाब की ओर जाती है तो किस तरीके का रुक होता है यहां से सीधे राहूल गांधी अब कुरुक्षेत्र की ओर रवाना होंगे और शाम 6 बजे राहूल गांधी कुरुक्षेत्र में ब्रह्मसरोवर की जो महा आरती है उसमें हिस्सा लेने वाले हैं ब्रहम सरोवर में आरती करने के पशात राहूल गांधी जिंदल हाउस में रात में विश्राम करेंगे और आपको बता दें कि हर्याना के अंबाला में 9 जन्वरी यानि कल भी राहूल की यात्रा रहने वाली है 9 जन्वरी को सुबह 6 बजे से फिर से यात्रा शुरू होगी गाउं खानपुर से यात्रा शुरू की जाएगी और 10 बजे के आसपास ये शाहबाद के पी डबलू रेस्थाऊस तक पहुँचने वाली है 3 बजे पट्टी बोरिपूर से यात्रा फिर से शुरू होगी और शाम 6 बजे अमबाला के मोहाडी मंडिर में आकर ये रुकेगी यहां यात्रा का रुक अमबाला कैंट के अनाज मंडी की ओर होगा और यहीं रात्री विश्राम की भी विवस्था राहूल की की गई है इसके बाद राहूल गांधी पंजाब का रोख करेंगे राहूल गांधी की यात्रा सितंबर से चल रही है जो कि अब जन्वरी के मध्य में जम्मु कश्मीर में जाकर खत्म होगी अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं